जैमिनी साहिते फाउंडेशन के तत्वाधान में उजाले उनकी यादों के पुस्तक का विमोचन टाउन हॉल पर किया गया पुस्तक की लेखक और समास सेवी डॉक्टर मुहमद जावेद ने बताया कि ये पुस्तक उनके पिता मास्टर नन्हु हुसायन की जीवन पर आधारित है जिन्होंने विपरीट परिस्तिप्यों और ग्रामेट परिवेश में रहकर नासरोच्य सिक्षा प्राप्ति की बलकी पूरा जीवन सिक्षा के विकास के लिए समर्पित कर दिया उन्होंने अपने जीवन में 6 विद्याले इस्थापित किये तीन सरकारी और तीन प्राइवेट विद्याले ये पुस्तक नई पीढ़ी को सिक्षा के महत्व वा सिक्षा प्राप्ति के लिए सदाव प्रेडित करती रहेगी दॉक्र मौबद साविद ने बताया कि उनके पिता मास्टर नन्नु हुसायन का देहान 17 नवंबर 2020 को 86 वर्ष के अवस्था में रिदय रोप के कारण हुआ था उनके पूरे जीवन को संस्मरण के रूप में इस पुस्तक में लिखा गया है ताकि युवाओं को उनके जीवन क संस्वर्णों के प्रकाशते जीवन को नई दिशा और प्रेर ना मिलती रहे मुरादबाद के वरिष्ट साहितिकार डॉक्र विश्व अवतार जैमिनी ने इस अवसर पर कहा कि मास्टर नन्नु हुसायन सक्षा प्रेमी होने के साथ साथ इंसानियत शालेंता और तहजीद क पाई पहतरीन संगम थे जिन्होंने संकुर्ण जीवन देश और समाज के लिए सभर्वित कर दिया और यह करती का मेरा नाम है उजाले उनकी आदों के यह मेरे बालित साथ की याद में मैंने एक संघर trophy किया है ये संग्स्मरण है उनका जो मेरे बच्पन से लेकर अब तक के मेरे जीवन में जो भी उनका प्रभाव मेरे जीवन पर रहा उसको मैंने संकलित किया है और इसमें ये मैंने बताने का प्रयास किया है कि हमारी अपने बुजुरूबों की पृति अपने परिवार के पृति क्या करतब्ब हैं वो आने वाली वो एक अध्यापक थे, उन्होंने समाज को नई दीसा दी, उनके जीवन के बाद भी वो उनसे जो एक सीखने वाली पिल्क्रिया है, वो ने अंतर चलती रहे, इस किताब में मैं लेगी जो उने का प्रियास की रहे। शांत महराज संत कामिश्वर मिश्रु पादरी पोल सारस्वत पादरी के डैनियल मसी प्रमकुरूप के कर कमलोद द्वारा किया गया। इस अवसर पर गजेंद्र सिंग मनोज पराशर शांतनु पांडे अनुज शर्मा निर्मल पांडे भी उपस्तित रहें मैं संचालन डॉक्टर मुहम्मद जावेद भा आभार अभिवेक्ती मनोज कुमार ने की। इस अवसर प्रमकुरूप के की।